मध्य प्रदेश को अन्य प्रदेशों की तरह चुनाव में रंगने की कोशिश की जा रही है। देखा जा रहा था हमेशा कि मध्य प्रदेश को छोड़कर अन्य प्रदेशों में जिस तरह से वाद विवाद, तोड़फोड़ और यहाँ तक कि हत्या के मामले सामने आते थे, ऐसा ही उदाहरण हम Dewas के नगरीय निकाय चुनाव में देखने को दिखाई हमको दिया है। यहाँ पर वार्ड क्रमांक आठ में कांग्रेस के प्रत्याशी अतुल सिंह राजपूत के जो चुनाव कार्यालय है उसके ऊपर हम कैमरामैन से चाहेंगे थोड़ी सा दिखाएं कि किस तरह से यहाँ का पोस्टर फाड़ा गया है। कैमरामैन, हम ये चाहेंगे कि आप ये भी दिखाएं कि यहाँ पर हमारे साथ कांग्रेस के जो नेता हैं राजेंद्र सिंह ठाकुर, वो ही मौजूद हैं, अतुल सिंह राजपूत मौजूद हैं, क्षेत्र के सुनील शुक्ला और अन्य लोग मौजूद हैं। क्या राजनीति में इस तरह का व्यवहार होना चाहिए? ये दुर्व्यवहार की जो व्यवस्था है जो चल रही है, इसे थमना चाहिए। अतुल जी, ये बताएं कि पिछले दिनों भी आपके कार्यालय में तोड़फोड़ हुई थी और इस बार यहाँ पर ये पोस्टर फटा है, ऐसा क्यों हो रहा है? और लोग ये कह रहे हैं कि आप एक नाकाम से प्रत्याशी हैं, क्या सही है ये? आप खामोश क्यों हैं अभी तक, थोड़ा बोलें।
पिछले दिन, पिछले दिनों भी इस कार्यालय पर थोड़ी तोड़फोड़ की गई थी और कल की रात मेरा जो पोस्टर है वो फाड़ा गया है। किसी भी के भी द्वारा फाड़ा गया हो, अज्ञात कारणों से फाड़ा गया है, ये बिल्कुल भी शोभनीय नहीं है। क्या हम वार्ड क्रमांक आठ को ये माहौल देना चाहते हैं? क्या वार्ड क्रमांक आठ में हम गुंडागर्दी बढ़ाना चाहते हैं? सबके बीच में समरसता नहीं रखना चाहते? क्या हम ये माहौल देंगे आगे आने जनप्रतिनिधि वार्ड की जनता को ऐसा माहौल देंगे? जनता क्या इन्हें चुनेगी, क्या एक्सेप्ट करेगी? ये जनता के लिए भी एक सवाल है।
अच्छा, आप ये बताएं कि इतनी बड़ी घटना हो गई आपके क्षेत्र में, क्या आपने इसकी शिकायत थाने में की है पुलिस से?
अभी शिकायत नहीं करी है, अभी हम लोग जाके सीधे शिकायत दर्ज कराएंगे, पुलिस प्रशासन को अवगत कराएंगे कि इस प्रकार का माहौल वार्ड क्रमांक आठ में बनाया जा रहा है, क्या यह उचित है? निर्वाचन आयोग को भी हम एक आवेदन देंगे इसके बारे में।
अच्छा, ये बताएं कि आपका वार्ड एक साफ स्वच्छ छवि के लोगों का माना जाता है, तो क्या इस तरह का जो गुंडागर्दी चल रही है, क्या ये सच्चाई है क्या?
ये बिल्कुल शोभनीय नहीं है। वार्ड में सब अच्छे व्यक्ति रहते हैं, सर्विस क्लास लोग रहते हैं, किसी को भी गुंडागर्दी या अभद्रता पसंद नहीं है। अगर इस प्रकार का जो भी कैंडिडेट इस प्रकार का व्यवहार कर रहा है, जनता उसे नकार देगी। और ये कैंडिडेट जो भी कर रहे हैं, उन्हें पता है कि आज वार्ड में हम मजबूत हैं, कांग्रेस पार्टी मजबूत है, इसलिए हमारे ऊपर ये घटनाएं की जा रही है, हमारे ऊपर प्रेशर बनाया जा रहा है, हमारे ऊपर दबाव बनाया जा रहा है, पर जिससे हम डरने वाले नहीं हैं। ये वार्ड के लोगों को हम एक अच्छा वातावरण देंगे और ये चुनाव जीत के बताएंगे।
जनता से हम यही चाहेंगे कि एक अच्छा मैसेज हो, क्षेत्र के विकास के लिए हो। क्षेत्र के जो कांग्रेस के नेता हैं हम उनसे जानेंगे कि आप ये बताएं कि आप ये बताएं कि जिस तरह का जो माहौल बनता दिख रहा है, दिखाई दे रहा है, क्या है ये आपके क्षेत्र में?
ये गलत है, मतलब माहौल बनना है ऐसा, मतलब शांति, मतलब शांति से काम करना चाहिए। कहीं भी चुनाव लड़ जाए, कोई भी मतलब जीते हारे, पर शांति से करना चाहिए। मतलब ऐसा गलत है, मतलब ये संदेश गलत जा रहा है।
गलत संदेश दिखा, गलत संदेश है, इस तरह का व्यवहार है, चुनाव चुनाव के तरीके से लड़ा जाना चाहिए।
हेल्दी कंपटीशन होना चाहिए।
वार्ड क्रमांक आठ में कांग्रेस प्रत्याशी अतुल सिंह राजपूत का कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा उनके जो कार्यालय है उसका पोस्टर फाड़ दिया गया है और वहाँ पर एक जो पोस्टर लगा हुआ है वो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार राजेंद्र सिंह ठाकुर का। हमने क्षेत्र में जाना कि आखिर ये हरकतें, ये जो स्वच्छ चुनाव है, इसको बिगाड़ने की कोशिश कौन लोग कर रहे हैं। इसी को लेकर हम भाजपा के प्रत्याशी राजेंद्र सिंह ठाकुर से मिलने आए हैं। वो पूछते हैं कि क्या वहाँ पर वहाँ का पोस्टर फटना और उस पर आपका पोस्टर लगना, कि सच्चाई क्या है। राजेंद्र जी बताएं कि जो कांग्रेस कार्यालय का आपके जानकारी में हो कि वहाँ पर पोस्टर फटा है और उस पर आपका पोस्टर लगा है, क्या है सच्चाई, थोड़ा बताएं आप।
सच्चाई तो आप खुद जानते हो, पत्रकार हो, और ये जो सब कार्य किए जा रहे हैं मुझे बदनाम करने के लिए कर किए जा रहे हैं। और आप भी जानते हो पिछली बार भी ऐसी घटना हुई थी जिसे मैंने माननीय सीएसपी साहब विवेक सिंह जी से भी चर्चा की थी। इस विषय में हमारे माननीय टीआई साहब संजय सिंह जी से भी मैंने इस बारे में चर्चा अवगत कराया था कि इस क्षेत्र में जो भी हो रहा है बहुत गलत हो रहा है और ये जो साजिश रची जा रही है मेरे प्रतिनिधियों के द्वारा मुझे बदनाम करने की साजिश रची जा रही है। और मैं इनसे सबसे बोलना चाहता हूँ कि चुनाव के हार के डर से ऐसा काम ना करें अपन कोई कि कल से अपना मिलना जुलना दुआ सलाम नहीं हो। और आप जानते हो कि अगर मेरे द्वारा कुछ ये किया जा रहा होगा तो मेरे मेरा ही पोस्टर मैं वहाँ लगाऊंगा। ये तो आपको खुद समझदार हो, जनता समझदार है, ये मेरे प्रतिनिधि द्वारा ही किया जा रहा है।
अच्छा, ये बताएं कि इस तरह की जो घटना है, क्या कहाँ इसको कैसा मानते हैं आप, थोड़ा बताएं।
बहुत ही निंदापूर्ण है ये और मैं इसे बहुत ही गलत मानता हूँ। चुनाव चुनाव की दृष्टि से लड़ें अपन, जनता जिसे चुन कर आएगी वो सर्वमान्य रहेगा और ऐसा करने से माहौल ख़राब होता है, जनता जनता में गलत मैसेज जाता है। और जनता आज की आप किसी को सिखाने की ज़रूरत नहीं है, सब जनता जानती है कौन कर रहा है कौन करवा रहा है। सब ये बौखलाए हुए हैं, हार के डर से मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, ये बताएं कि इसकी इस तरह की जो घटना हुई है, आप हालांकि एक प्रतिद्वंदी है, तो क्या आप इस तरह की घटना की भी शिकायत थाने में करेंगे कि गलत है क्या है निर्वाचन आयोग?
बिल्कुल मैं इस तरह की शिकायत करूंगा और जो भी ये कर रहा है ये कड़ी से कड़ी इनको सज़ा दी जाए। और मैं एक आवेदन लिखवा लिखकर सिविल लाइन थाने में पहुंचा रहा हूँ।